ब्रेके बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत भारत एट सेवन में अब आई बात करते हैं बध्य प्रदेश की जहां भुपाल एम्स के जिकित सको ने एक मोबाइल एप बनाया है जो गहर बैटे व्यक्ति के मानसिक स्थिति का आखलन कर योग के स्टेप सिखाएगा और उन्हें बताएगा कि कौन से योगासन करना है और कौन से नहीं करना है इस एप का नाम है निरमाया भाव एम्स के डॉक्टर के इस एप को अब भार सरकार से कॉपिराइट भी पिल गया है एम्स भोपाल में एकैडमिक उत्कृष्चिता, ज्यान साजा करने और नवचार की संस्कृति को बढ़ावा दिया जा रहा है एम्स भोपाल ने विभिन मंचो पर उलेखनी उपलब्धियां हासल की है इस बार एम्स भोपाल के छे डॉक्टरों की टीम के द्वारा विक्सित मोबाइल फोन आधारित योगा एप को भारत सरकार के वड़िजे एवम उद्योग मंत्राले के ओद्योगिग नीती और समवर्धान विभाद द्वारा कौपी राइट प्रदान किया गया है ये मोबाइल एप घर बैठे व्यक्ति के मांसिक स्वास्ति की सटीक आकलन कर योग एवम ध्यान की विभिन तकनीकों को स्टेप बाइस्टेप सिखाता है है तो किस प्रकार की है इस एप की मदद से व्यक्ति ना केवल घर बैठे प्रसिशित योग टीचर की मदद से अपने शारणी के वं मांसिक स्वास्ते को ठीक रख सकता है बलकि डिप्रेशन एंजाइटी जैसी समस्याओं से निजाद भी पा सकता है निरमया भवा एप उसमें योगा के आसन्स हैं छे हफ़तों के लिए छे हफ़तों की ट्रेंनिग है और आसन्स बुजर्गों के लिए डिजाइन हैं सिंपल हैं सब लोग कर सकते हैं वैसे उनकी फ्लेक्सिबिलिटी को धियान में रखते हुए ये आसन्स फिट इंडिया इस एप को कॉपी राइट मिलने के बाद अब योग क्रियाओं के इन वीडियों का लाव अन्य लोग भी ले पाएंगे ये कोई पहली बार नहीं हुआ है भोपाल एम्स इससे पहले भी कई ऐसी गतिविदिया कर चुका है जो देश के बाकी एम्स में देखने को नहीं मिलती है योग सीखने के लिए आमतौर पर लोग योग गुरू का साहरा लेते हैं ये एप्लिकेशन ना सिर्फ लोगों को की हलचल की जानकारी भी उनको देती है कैमरमेन चंत्र मोहन के साथ आदेत श्रवास्तों डीडी न्यूज भोपाल